तो कैसे है आप लोग आपका फिर से स्वागत है हमारे एक नए व्लॉग में और आज ये एक इन्फोर्मेटिव वीडियो रहेगा कि जो अब नए स्टुडेंट आ रहे है जो लाइंटेक में तो वो क्या-क्या चीजे लेके आए तो उसके बारे में ये व्लॉग होगा तो ब दाल दूँगा अगर कोई चीज नहीं मैं बूल पाऊंगा मैं बूल गया होगा तो वो डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा तो चलिए शुरू करते हैं तो सबसे पहला है कि दो-तीन लोवर लेके आए क्योंकि यहां पर हम काम करने आ रहे हैं कॉलेज तो एक-दो दिन हो या किसी ऐसी जगापे काम कर रहे है तो वहां पर ब्लेक ज्यादा प्रिफर करते हैं तो यह भी बात है कि आप लोवर लेके आए तो उसमें प्लैक ज्यादा प्रिफर करें उसके बाद 5-6 टी-शठ तो उसमें भी मैं यह वो ड्राव की 2-3 टी-शठ ब्लैक लेके अगर आप शर्ट पहनते हैं तो वह भी दो तीन लेके आईएगा उसके बाद जीन्स जीन्स तो ज्यादा पहनने के लिए काम में नहीं आएंगे क्योंकि कॉलेज दो तीन दिन जाना है उस दिन ही मगर यहां के जीन्स है वह इंडिया के जीन्स नहीं अच्छे नहीं है इंडिया के जीन्स बहुत अच्छे तो मैं तो यहीं प्रिफर करूंगा कि आप वहां से लेकर यहां पर कपड़े इतने ज्यादा अच्छे नहीं मिलते हैं उसके बाद आप शॉट्स पहनते हैं तो शॉट्स आप लेकर आ सकते हैं चार पांच अगर आप पहनते हो तो वह भी है उसके बाद अंडर्वियर साथान अंडर्वियर तो लेके या ना क्यूंकि हम हर रुज तो यहां पर कपड़े दोने वाले हैं नहीं तो यह थोड़ा बेनिफिशल रहेगा हमारे लिए अगर हमारे पास साथ आंट हो तो एक विक के बाद दोएंगे फिर भी चलेगा इसी लिए उसके बाद मैं क्या बूल रहा हूं शॉक्स जो हम शॉक्स पहनते हैं वह भी लेकर आईएगा आंट नो पैर क्योंकि यहां पर हर रोज आप चाहिए तो वह पिलेकर आई गा ऊसके बाद मैं था हम एक होता है थो इसी वजह से येप लेकर आई गा उसके बाद हैं विंटर है एक बढ All आ है जरूर लान आ क्यूंकि अभी ठंड चल रही है तो इस हिसाब से आप अपना करके आएगा अगर आपको ज्यादा ठन लग रहे हैं तो ऐसी अच्छी सी हेट लाना अगर कम लग रही है आप पहनते नहीं है ज्यादा तो ऐसे काम चलाओ भी चलेगी तो इस तरह से आप अपना अपना देख लीजिएगा उसके बाद है समर है यहां पर दूप बहुत बहुत जोरदार पड़ती है जबरदस्त जबरदस्त दूप पड़ती है यहां पर वो चूबती है तो विंटर हेट भी लेके आईएगा तीन चा उसके बाद हम जो टावल है जो हम बात लेने के बाद जो टावल होते है वो दो ल होना चाहिए तो उसी साब से फिर एक हुडी लेके आईएगा अगर आपके पास वहां पर है इंडिया में तो नया लाने की जरूरत है नहीं वह भी चलेगी उसके बाद है एक स्वेटर जो भी वह भी इंडिया में है तो नया लाने की जरूरत नहीं है क्योंकि वहां के स्वे और फिर यहां लेकर आएंगे उससे अच्छा है कि यहां आओ और यहां से ही मिल जाता है यह में जो जैकेट लाएं वो फिप्टी डॉलर का है इंडिया के कितने हुए कि 2500 जैसे सम्तिंग उतने में यहां पर भी मिल जाता है तो स्वेटर अगर आप पर पास नया नहीं है काम चलाओ गर पर है तो वो लेकर आए नया ना लाए मेरे तो यही सजेशन है क्यूंकि आप यहां आगे कुछ ना कुछ तो लेने वाले तो फिर वहां से भी लेकर मेरे ज दो लेकर आएगा उसके बाद शूज दो लेकर आए था और उसमें एक प्रिफर कीजिये गा वही काम के लिए तो उसके बाद के का दो देखें मुझे बश्ए से लेका है तो यहां के नहीं बहल और पर ह मोजह है और यहां ने दूसरी चीजों मदलब ब्लैंकेट लेकर आएगा उसके बाद दो एक दो ंजेरा लेकर पीलो और प्लसमें आप बता देता हो कि आप बहुत लेकर आउँ खैलो उसका भी हमाओधि यापाच प्लिपकर कॉश्च करेंगे तो तो वह वहां पे आपको मिलेगी वह 400-500 रूपय की आती है मगर उसमें 4-5 बैग साती है और उसके साथ एक पंप भी आता है वकसिन ना यहां पर वकट लगोरा उसके बाद से हैं के पासा प्लग होता है तो इसी लिए ऐड़ एक दूलक है उसके बाद है निल कटर, नाकुन भी काटेंगे ना, उसके बाद सूइद आगा है, फिर अगर आप Google पहनते हैं, तो एक Google लेके आए, और आप Specs पहनते हैं, तो दो तो लेके ही आए, क्योंकि यहां पे महंगे मिलते हैं, और अगर आप वहीं से लेके आए, तो आपको सस्ते पढ़ेंगे, उसके बाद बरतन, बरतन में है कुकर, तो कुकर आप लेके ही आए, क्योंकि यहां पे कुकर बहुत महंगे पढ़ते हैं, क्योंकि यहां से यहां बनते नहीं है, इंपोर्ट होके आता है, तो यह महंगे होते हैं यहां पे, तो इंडिया से एक कुकर तो जरूर लेके ही बाद चाई चन्नी है और उसके बाद जो क्या बोलते हैं हम उसको याद करने लिए जिसमें हम बनाते हैं वो लेकर आए तो यह थोड़ा सामान लेकर आए उसके बाद उसके सपूंस लेकर आए दौ-तीन काटौरी एक डीज लेकर आए- उसके बाद आप टूड़ परस और वो अब सब चीज़े लेकर आए उसके बादक भी मैडिसीन ला सकते हैंं मगर अब essence की prescription ज़रूरी है prescription के मिना आप लाएंगे तो ऐसा हो सकता है कि आपको check करें और फिर आपको लाने ना दे यहां पे तो medicine लाए तो उसकी prescription लेके आए उसके बाद हम आ जाता है documents पे तो इंडिया में अपने documents कुछ काम के हैं अगर हम यहां पे आ जाएंगे तो हमारे साथ ही लेके आएंगे ना इंडिया के document तो आधार काड होता है pen card होता है फिर अपना IELTS का result 2012 की result living certificate तो उसके बाद है अगर आपने college किया तो college के results होंगे उसके भी certificate होंगे वो सब उसके बाद passport birth certificate COE की 2-3 print लेके आना और क्या बोलता हूं मैं कि जो भी यह prints लेके आया तो उसका क्या है कि true copy करा के लाना वो जो हम कराते हैं ना court में जाके या school के principal से तो वो करा के एक दो copy लेके याना उसके बाद है birth certificate विजा copy और passport size pictures इतनी चीज़े जो आपको लेके यानिया document में और एक दूसरी चीज़ कि जब आप आ रहे हैं यहां पर तो जब आप airport में होंगे तो यह सारी चीज़े आप साथ में लेके गुमेंगे नहीं तो जब आप airport में से आ रहे हैं तो आपके पास तीन चीज़े होनी जरूरी है एक COE उसके बाद आपका visa grant letter और passport यह तीन चीज़े तो आपके पास होनी चाहिए और ticket तो होगी तो यह चीज़े जब आप अपनी flight लेने चाहें तो यह सब अपने साथ रखे और दूसरी चीज़े मैंने बोली वह आप अपने luggage bag में भी रख सकते हैं ठीक है तो यह documents थे औ और उसके बाद last में आ जाते यह तो सारी हो गई चीजे जो लानी है यहां पर और उसके बाद last चीज़े है कि बहुत सारी memories लेके आईएगा अपने दोस्तों के साथ गरवालों के साथ क्योंकि यहां आने के बाद वह बहुत याद आने वाला हैं तो यही है तो आज के आपके लिए संद्राइव रही आपको काम भी लगेगी तो बस ऐसे वीडियो हम आपको आपके लिए लाते रहेंगे अगर आपको कुछ और जानना है तो लिख सकते तो मुझे आईडिया अए कि आपको क्या जानना हैं तो बस आज के लिए वस इतना ही और मिलते हैं एक नए व्लोग में टाडा